Hello everyone, today our topic is FMO theory. FMO theory क्या है और इसके एग्जाम्पल्स ये कैसे वर्क करती है, आज हम कम्प्लीटली डिस्कस करेंगे किसके बारे में, फर frontier molecular orbital approach theory. इसको हम शॉर्ट फॉर्म में FMO theory भी बोलते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो FMO theory किसके द्वारा दी गई है? होफमैन के द्वारा। तो ये हमें किसके बारे में बताती है? HOMO और LUMO। HOMO क्या है, LUMO क्या है, इसके बारे में ये कम्प्लीटली डिस्कस करती है। और हम HOMO और LUMO या फिर इसकी सिमिट्री के बेसिस पे किसको भी एक्सप्लेन करते हैं, molecular orbital theory को भी एक्सप्लेन करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि HOMO, HOMO क्या होता है, स्टेबल फॉर इलेक्ट्रॉन डोनेट। किसके लिए? जो इलेक्ट्रॉन डोनेट करने के लिए ये क्या होता है, स्टेबल होता है। लेकिन LUMO क्या होता है, अनस्टेबल होता है इलेक्ट्रॉन डोनेट करने के लिए। क्यों? क्योंकि HOMO के अंदर क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं, दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होते हैं, या मतलब हम बोल सकते हैं ये फुलफिल होता है। लेकिन LUMO हमारा क्या होता है, एम्प्टी होता है, इसलिए ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करने के लिए तो अनस्टेबल होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने के लिए क्या होता है, स्टेबल होता है। तो चलिए हम सबसे पहले देखते हैं कि जो हमारी FMO theory है वो किसके बारे में डिस्कस करती है, सिमिट्री के बारे में डिस्कस करती है। सिमिट्री के, के बारे में डिस्कस करती तो हमें पता होना चाहिए कि सिमिट्री कितने टाइप्स की होती है। तो सबसे पहले हम देखते हैं बच्चे, सिमिट्री टू टाइप्स की होती है, M symmetry and C two symmetry. M symmetry को हम बोलते हैं मिरर सिमिट्री और सी टू को बोलते हैं हम सेंटर ऑफ सिमिट्री। अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये एम सिमिट्री है, ये सी टू सिमिट्री है? तो देखिए, जब हम देखते हैं कि जो हमारी मिरर इमेज सेम है, या फिर हम बोलते हैं जैसे हम दो ऑर्बिटल्स बनाते हैं उसके ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव, उसके अंदर क्या होता है, पॉजिटिव नेगेटिव दो एंड होते हैं। तो अगर हमें पॉजिटिव पॉजिटिव सेम पोजीशन पे है और नेगेटिव नेगेटिव सेम पे, तो हमारी वाक क्या होती है, मिरर सिमिट्री, या फिर हम बोल सकते हैं एम। और अगर वो अपोजिट पे है तो वो क्या होती है, सेंटर ऑफ सिमिट्री, क्योंकि जो उसकी सेंटर ऑफ सिमिट्री बन रही है वो कहाँ बन रही है, सेंटर में, क्योंकि पॉजिटिव पॉजिटिव अपोजिट डायरेक्शन में और नेगेटिव नेगेटिव अपोजिट में, तो ये हमारी क्या होगी, सेंटर ऑफ सिमिट्री होगी। तो अब हम देखते हैं कि जो हमारा HOMO है वो क्या होता है और LUMO क्या होता है। HOMO अगर वन हम इसके अंदर पढ़ते देखो, one is the occupied molecular orbital of highest energy known as highest occupied molecular orbital, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, HOMO। इसका मतलब है कि जो ऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है किसका है, हायर एनर्जी का, वो तो हमारा क्या कहलाता है, HOMO। लेकिन इसका अपोजिट अगर कोई दूसरा अनऑक्यूपाइड मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है किसका है, लोअर एनर्जी का, तो वो हमारा क्या होगा, LUMO होगा। इसके अंदर तो हमारा क्या होना चाहिए, हाईएस्ट मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ऑक्यूपाइड होना चाहिए, किसका, हायर एनर्जी का, और इसके अंदर अनऑक्यूपाइड होगा किसका, लोअर एनर्जी का, तो हमारा क्या होगा, LUMO। तो ये हमारे क्या है, HOMO और LUMO। तो HOMO और LUMO के बेसिस पे ही हम क्या फाइंड आउट करते हैं, सिमेट्री फाइंड आउट करते हैं। और सिमेट्री के इसी HOMO और LUMO के बारे में ही और सिमेट्री के बारे में ही हमें क्या बताती है, FMO theory डिटेली बताती है। तो ये हमें डिटेल्स में ब्रीफली बताती है कि सिमेट्री के बेसिस पे कैसे molecular orbital theory work करती है। तो HOMO and LUMO of any given compound have opposite symmetry. Opposite symmetry तो रखेंगे क्योंकि HOMO के अंदर क्या होते हैं ऑक्यूपाइड और LUMO के अंदर क्या होते हैं अनऑक्यूपाइड। नेक्स्ट क्या, HOMO and LUMO are refer to as FMO। तो ये, ये भी सही बात है क्योंकि HOMO और LUMO ही की इसको रेफर करती है FMO को। तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या है, हम एक एग्जाम्पल की हेल्प से देखेंगे कि electronic state of ground state of 1,3 butadiene अगर हम ड्रॉ करते हैं तो उसके अंदर HOMO कहाँ प्रेजेंट है और LUMO कहाँ पर प्रेजेंट है। देखिए हमें पता है 1,3 ब्यूटाडाइन ये कैसा सिस्टम है, ये 4 पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। तो इसकी हम स्ट्रक्चर अगर ड्रा करेंगे तो ये हमारा क्या है, psi one, psi two, psi three star, psi four star. अब इसके अंदर हम इलेक्ट्रॉन फिलअप करेंगे तो हमारे इलेक्ट्रॉन क्या होंगे, दो यहाँ पर और दो यहाँ पर। तो इसके अंदर हम चेक करेंगे कि हमारी HOMO स्टेट कौन सी है और LUMO स्टेट कौन सी है। तो HOMO, HOMO का मतलब क्या था, हाईएस्ट ऑक्यूपाइड। हाईएस्ट ऑक्यूपाइड किसके अंदर प्रेजेंट है, इसके अंदर। तो ये हमारी कौन सी स्टेट होगी, HOMO। और LUMO का मतलब क्या था, highest sorry lowest unoccupied. Unoccupied state कौन सी हमारी, ये दो है और इनके अंदर जो लोवेस्ट अनऑक्यूपाइड कौन सी है, ये है। तो ये हमारी क्या होगी, LUMO स्टेट होगी। तो ये हमारा किसका डायग्राम हो गया, 1,3 ब्यूटाडाइन का, जिसके अंदर हमने इजीली पता चल गया कि HOMO कौन सा है और LUMO कौन सा है। तो अब हम देखते हैं किसके बारे में, सिमेट्री के बारे में, कि एम सिमेट्री और टू सिमेट्री को अच्छे से हम देखते हैं। तो देखो ये क्या है हमारी एम सिमेट्री, मिरर प्लेन क्या है, परपेंडिकुलर है किसके, एटम के प्लेन के। तो देखो दोनों के दोनों ऑर्बिटल्स क्या रखते हैं, मिरर इमेज रखते हैं। तो इसका मतलब इन दोनों के अंदर क्या, कौन सी सिमेट्री प्रेजेंट है, एम सिमेट्री प्रेजेंट है। लेकिन अगर हम इस साइड देखेंगे तो इसके अंदर क्या है, अपोजिट है। लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे मिरर इमेज डाल के तो ये मिरर इमेज नहीं बन रही, नहीं बन रही। तो इसका मतलब हम क्या बोलेंगे कि इसके अंदर एम सिमेट्री प्रेजेंट नहीं है, या फिर हम बोल देंगे कि एम सिमेट्री क्या है, एब्सेंट है।
तो नेक्स्ट हम देखेंगे centre of symmetry. Centre of symmetry हम कैसे देखेंगे कि जो हमारे सेंटर ऑफ सिमेट्री है वो क्या होती है, अपोजिट होती है। जैसे पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, तो यहाँ पर देखो पॉजिटिव से पॉजिटिव अगर हम जाएँगे तो यहाँ पर सेंटर, और नेगेटिव से नेगेटिव जाएँगे यहाँ सेंटर, तो ये दोनों क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। तो इसका मतलब ये हम, हमारा क्या है, सेंटर ऑफ द मॉलिक्यूल्स, और इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है। तो एम हमारी क्या होती है, symmetry means plane of symmetry, और सी टू हमारी क्या होती है, सेंटर ऑफ सिमेट्री। एम को हम एम सिमेट्री प्रेजेंट है एब्सेंट है किससे चेक करते हैं, हम प्लेन से चेक करते हैं, और सी टू को हम किससे चेक करेंगे, सेंटर से चेक करेंगे, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देखते हैं symmetry in linear conjugation pi system, कि जो हमारा लीनियर कॉन्जुगेशन पाई सिस्टम होता है उसके अंदर हम सिमेट्री का कैसे पता कर सकते हैं। देखिए इनको हम, मैं करके दिखाती हूँ आपको। देखो हम चेक करते हैं किसके अंदर सिमेट्री चेक करते हैं, इथीन के अंदर। तो इथीन का फॉर्मूला हमारा क्या होता है, सी टू एच फोर, ये हमारा क्या है, इथीन। तो इसके अंदर अगर हम चेक करेंगे कि सिमेट्री एब्सेंट है, प्रेजेंट है, एम है, सी टू है, तो हम कैसे चेक करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे ये कितने इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर ऑर्बिटल बनाएँगे। तो इसके अंदर कितने होंगे, टू इलेक्ट्रॉन होंगे। ये क्या हमारे बॉन्डिंग और ये हमारे क्या है, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। इनको हम डिनोट करेंगे साई वन से, इसको हम डिनोट करेंगे साई टू से। तो ये हमारे क्या है, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और ये हमारे क्या है, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। इसके अंदर हम पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, क्योंकि ये बॉन्डिंग है, पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव और पॉजिटिव। अब हम यहाँ पर एक छोटी सी टेबल ड्रॉ करेंगे। इसके अंदर यहाँ पर लिखेंगे हम साई वन, यहाँ पर लिखेंगे हम साई टू स्टार, क्योंकि एंटी बॉन्डिंग है तो इसको ड्रा करने के लिए हम क्या लिख देंगे, साई टू स्टार। यहाँ लिखेंगे एम सिमेट्री, यहाँ पर सी टू, और ये क्या है हमारा, यहाँ पर लिखेंगे हम ऑर्बिटल, ठीक है। तो अब हम देखेंगे कि जो हमारा साई वन है उसके अंदर एम सिमेट्री प्रेजेंट है या एब्सेंट है, सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है या एब्सेंट है। अब देखो हम कैसे चेक करेंगे, जो हमारा साई वन है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल सिस्टम है, तो इसके अंदर हम देखेंगे कि प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है या एब्सेंट। तो अब हम इसके अंदर अगर प्लेन पास करवाएँगे तो हम देखेंगे इसके अंदर जो प्लेन ऑफ सिमेट्री वो क्या है, प्रेजेंट है। तो इसका मतलब एम क्या है, सिमेट्रिक है, और सेंटर ऑफ सिमेट्री क्या है, एब्सेंट है। तो इसका मतलब ये क्या होगी, एसिमेट्रिक। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर क्या प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है? नहीं, अब्सेंट है। अब्सेंट है प्लेन ऑफ सिमेट्री, तो इसका मतलब जो हमारी एम सिमेट्री है वो क्या होगी? अब्सेंट होगी। और इसके अंदर हम देखेंगे जो हमारी सेंटर ऑफ सिमेट्री वो प्रेजेंट है, तो इसका मतलब सी टू सिमेट्री क्या होगी? प्रेजेंट होगी। ठीक है, तो ऐसे ही हम और भी एग्जाम्पल लेंगे, उनके अंदर भी हम चेक करके देखेंगे। नेक्स्ट हम एग्जाम्पल लेंगे molecular orbital of butadiene C four H six. तो ये हमारा क्या है? ये हमारा है फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम। अब हम इसके अंदर चेक करेंगे कि जो हमारी मिरर सिमेट्री है, एम सिमेट्री प्रेजेंट है, अब्सेंट है, सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है या फिर अब्सेंट है। तो हम क्या करेंगे, पहले ये ग्राफ ड्रॉ करेंगे। देखो इसके अंदर अगर किसी को ये भी ना बनाना आता हो तो उसके लिए मैं एक पॉइंट बताऊं। देखो जो हमारे नंबर ऑफ कार्बन एटम वो ऑलवेज इक्वल होते हैं किसके, फंक्शन के, साई के इक्वल होते हैं। ठीक है, तो नंबर ऑफ कार्बन एटम यहाँ पर कितने हैं, फोर है, तो हमारे जो साई फंक्शन होंगे वो भी कितने होंगे, फोर होंगे। तो यहाँ पर हम लिखेंगे psi one, psi two, psi three, psi four. तो अब हम ड्रॉ करेंगे ऑर्बिटल्स। तो ये क्या ड्रॉ कर लिए हमने, ऑर्बिटल्स। तो अब हमें पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव ये ड्रॉ करने के लिए किसकी हेल्प चाहिएगी, नोड्स की। तो हम देखेंगे कि नंबर ऑफ नोड्स किसके इक्वल होते हैं, एन माइनस वन के। तो जो नंबर ऑफ नोड्स है किसी भी फंक्शन में, मान लो psi one, psi n function में, वो किसके इक्वल होंगे, हमेशा एन माइनस वन के इक्वल होंगे। तो यहाँ पर हम देखेंगे जो हमारे नंबर ऑफ नोड्स हैं वो कितने होंगे, जीरो। और यहाँ पर हमारे नंबर ऑफ नोड्स कितने होंगे, साई टू है तो टू माइनस वन वन, यहाँ पर हमारे होंगे टू और यहाँ पर हमारे कितने प्रेजेंट होंगे, थ्री। तो यहाँ पर देखो प्लस प्लस सारे प्लस कर दिए तो यहाँ पर क्या हो जाएंगे, जीरो नंबर ऑफ नोड्स। तो यहाँ पर कितने नंबर ऑफ नोड्स प्रेजेंट है, वन प्रेजेंट है, तो हम क्या लिखेंगे, plus plus minus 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 plus plus. तो यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, number of nodes one present है। नंबर ऑफ नोड्स कहाँ प्रेजेंट होते हैं, जहाँ पर क्या होती है, सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट होती है, या फिर हम बोल दें कि जहाँ पर मिरर इमेज प्रेजेंट नहीं होती वहाँ पर क्या प्रेजेंट होते हैं, नोड्स प्रेजेंट होते हैं। जैसे यहाँ पर क्या है, पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, ये क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। तो नेक्स्ट में भी देखेंगे हम नंबर ऑफ नोड्स कितने प्रेजेंट है, टू, तो हम लिखेंगे पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव।
एक नोड यहाँ प्रेजेंट है, नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव, एक नोड यहाँ पर प्रेजेंट है। नेक्स्ट में कितने नोड प्रेजेंट है, तीन। तो ये क्या होगी हमारी ड्रा स्ट्रक्चर किसकी, सी फोर एच सिक्स या फिर हम बोल सकते हैं ब्यूटाडाइन की। अब हमें क्या तैयार करनी है, हमें तैयार करनी है टेबल, जिससे हम क्या देखेंगे कि centre of symmetry and mirror symmetry present है या फिर अब्सेंट है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, ऑर्बिटल, यहाँ पर लिखेंगे हम एम सिमेट्री और यहाँ पर हम लिखेंगे सी टू सिमेट्री। यहाँ पर हम लिखेंगे function psi one, psi two, psi three और साई फोर। अब हम देखेंगे कि जो हमारा साई वन है उसके अंदर एम सिमेट्री प्रेजेंट है, अब्सेंट है, सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है या फिर अब्सेंट है। तो देखो इसके अंदर सब एक साइड है, positive positive positive, negative negative negative. तो इसका मतलब इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, एम सिमेट्री क्या है, प्रेजेंट है। तो इसके अंदर एम सिमेट्री है लेकिन सी टू सिमेट्री क्या है, अब्सेंट है। नेक्स्ट हम देखते हैं इसके अंदर साई टू के अंदर, साई टू के अंदर हम देखेंगे कि इसके अंदर मिरर सिमेट्री तो प्रेजेंट ही नहीं है, इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है। तो इसका मतलब है यहाँ पर मिरर सिमेट्री क्या है, अब्सेंट है और सेंटर ऑफ सिमेट्री क्या है हमारी, प्रेजेंट है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि इसके अंदर साई थ्री फंक्शन के अंदर, तो देखो साई थ्री फंक्शन के अंदर हम देखेंगे यहाँ पर मिरर पास करेंगे तो देखेंगे हम क्या है, ये सेम है। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है, एम सिमेट्री हमारी क्या है, प्रेजेंट है, लेकिन जो हमारी सी टू सिमेट्री क्या होगी, अब्सेंट होगी। सिमिलरली इसके अंदर हम देखेंगे पॉजिटिव नेगेटिव सबके अंदर क्या प्रेजेंट है, सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है, लेकिन एम सिमेट्री कहीं पर भी प्रेजेंट नहीं है। तो इसका मतलब यहाँ पर जो मिरर सिमेट्री है वो तो क्या होगी, अब्सेंट, और जो सेंटर ऑफ सिमेट्री है वो हमारी क्या होगी, प्रेजेंट होगी। तो ये क्या थी हमारी टेबल ऑफ सिमेट्री। तो अब हम सोचते हैं कि हमें हर मॉलिक्यूल के अंदर ये सब ड्रॉ करके देखना पड़ेगा कि सिमेट्री प्रेजेंट है अब्सेंट है, ये तो बहुत ही ज़्यादा लेंथी हो जाएगा। तो इसके लिए मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताऊंगी और वो शॉर्ट ट्रिक किसके ऊपर बेस्ड होगी, नंबर ऑफ नोड्स के ऊपर बेस्ड होगी। तो हम अब देखेंगे नंबर ऑफ नोड्स हैं जो वो कैसे है और उनके थ्रू हम मिरर सिमेट्री या फिर सेंटर ऑफ सिमेट्री का पता कैसे लगा सकते हैं। तो देखिए हम, हमें पता नंबर ऑफ नोड्स हम सबको निकालने आते हैं कि नंबर ऑफ नोड्स कैसे होते हैं। तो हम यहाँ पर लिखेंगे, देखो नंबर ऑफ नोड्स, अगर नंबर ऑफ नोड्स क्या हो, इवन हो या फिर जीरो हो तो वहाँ पर सिमिट्री कैसी होगी, तो वहाँ पर जो हमारी सिमिट्री है वो कैसी होगी। और अगर नंबर ऑफ नोड्स ओड है तो वहाँ पर सिमिट्री कैसी होगी, तो ये हम अब देखेंगे। अगर नंबर ऑफ नोड्स इवन या जीरो है तो वहाँ पर जो हमारा फंक्शन है साई एन वो सिमिट्री होगा किसके साथ, एम के साथ, और एंटी सिमिट्री होगा किसके साथ, सी टू के साथ। तो वहाँ पर जो हमारा एम है वो तो क्या होगा, सिमेट्रिक, और जो हमारा सी टू है वो हमारा क्या होगा, एंटी सिमेट्रिक। तो इसका मतलब जो हम अगर हमारे नंबर ऑफ नोड्स क्या है, ओड है, तो वो क्या होंगे, एग्जैक्टली इसके अपोजिट होंगे। वहाँ पर जो हमारा एम है वो क्या होगा, एसिमेट्रिक, और जो हमारा सी टू है वो क्या होगा, हमारा सिमेट्रिक। तो ये है एक बिल्कुल छोटी सी ट्रिक्स जिसको आप यूज करके बिल्कुल इजीली ये बता सकते हो कि ये ना सिमेट्रिक है, एम सिमेट्रिक है या सी टू सिमेट्रिक है। तो देखिए ये फंक्शन है हमारा, इसके अंदर हम देखें कि हम यहाँ पर जीरो है, नंबर ऑफ नोड्स कितने हैं, जीरो है, तो जीरो के अंदर हमें पता है जीरो और इवन के अंदर एम क्या है, सिमेट्रिक है। तो देखो यहाँ पर जीरो है नंबर ऑफ नोड्स, तो यहाँ पर एम सिमेट्रिक और सी टू क्या है, एंटी सिमेट्रिक है। अगर हम ओड की बात करें वन, यहाँ पर वन लेते हैं, नंबर ऑफ नोड्स क्या है, ओड है, वन है, तो यहाँ पर क्या था, एग्जैक्टली इसके अपोजिट था। अपोजिट का मतलब एम यहाँ पर क्या था, एंटी सिमेट्रिक, और सी टू यहाँ पर क्या था, सिमेट्रिक। तो वही टेबल है और वही ये क्या है, ट्रिक शो कर रही है कि ये टेबल बिल्कुल एग्जैक्टली करेक्ट है। तो देखो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप बिल्कुल ये ध्यान रखें, और ये ध्यान रखोगे ना तो बिल्कुल ईजिली वे में ये क्लियर हो जाएगा कि सेंटर ऑफ सिमेट्री है या फिर मिरर सिमेट्री है, और वो हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं किसके थ्रू, नंबर ऑफ नोड्स के थ्रू। नंबर ऑफ नोड्स अगर इवन या ओड है तो हमारा क्या होगा, एम सिमेट्रिक होगा और सी टू एंटी सिमेट्रिक, और अगर नंबर ऑफ नोड्स ओड है तो एग्जैक्टली इसके क्या होंगे, अपोजिट होंगे, एम तो वहाँ पर क्या होगा, एसिमेट्रिक हो जाएगा, और सी टू हमारा वहाँ पर क्या हो जाएगा, सिमेट्रिक हो जाएगा। तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। और अब हम बात करते हैं सिमेट्री की, किसके अंदर, सिग्मा ऑर्बिटल के अंदर। तो सिग्मा ऑर्बिटल के अंदर या तो दोनों एसिमेट्रिक होंगे या दोनों ही क्या होंगे, सिमेट्रिक होंगे। देखो जैसे हम एक टेबल और तैयार करते हैं जिसके अंदर हम किसकी बात करते हैं, Symmetry element in sigma orbitals, इसकी बात करते हैं। तो देखो इसके अंदर हम देखते हैं सिग्मा और सिग्मा स्टार, ये हमारा एम और ये हमारा क्या है सी टू। तो इसके अंदर जो हमारा सिग्मा है वो ऑलवेज क्या होगा, सिमेट्रिक, और सिग्मा स्टार हमारा ऑलवेज क्या होगा, एसिमेट्रिक। तो देखो जो अगर हम सिमेट्री एलिमेंट सिग्मा ऑर्बिटल की बात करेंगे तो इसके अंदर जो हमारा सिग्मा है बॉन्डिंग है उसके अंदर दोनों एम भी सिमेट्री प्रेजेंट होगी और सी टू सिमेट्री भी प्रेजेंट होगी, और इसके सिग्मा स्टार के अंदर दोनों ही क्या होगी, एब्सेंट होगी, ना तो एम सिमेट्री प्रेजेंट होगी और ना ही सी टू सिमेट्री प्रेजेंट होगी। तो आप ये बहुत ही ईजी है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए, फिर हम आगे करते हैं। तो अब हम बात करते हैं FMO diagram of ethylene, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल लेंगे हम। वन थ्री ब्यूटाडाइन का FMO डायग्राम ड्रा करेंगे, वन थ्री फाइव हेक्साट्राइन का डायग्राम ड्रा करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि FMO diagram of ethylene, ethylene का FMO डायग्राम कैसे ड्रा करते हैं। तो उसके लिए हम देखेंगे अब in ethylene there only two pi electron system. इसके ये क्या है, टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। Therefore has only two molecular orbital pi bonding and pi star anti bonding. ये कि क्या है, दो पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, तो ये एक तो पाई बॉन्डिंग रखेगा और एक क्या रखेगा, पाई स्टार एंटी बॉन्डिंग। तो इसके अंदर हम सिमेट्री देखेंगे, सिमेट्रिक प्रॉपर्टी होंगी ना जो दो बोथ ऑर्बिटल्स की, वो क्या होंगी, डिफरेंट होंगी। तो इसके अंदर हम कुछ इसके डायग्राम को ड्रा करने से पहले हम क्या देखेंगे, कुछ पॉइंट्स देखेंगे, फिर हम क्या करेंगे, इसका डायग्राम ड्रॉ करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि इसके अंदर नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने प्रेजेंट है। नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने प्रेजेंट है इसके अंदर, टू। और हम देखेंगे फिर नंबर ऑफ वेव फंक्शन कितने प्रेजेंट है। नंबर ऑफ वेव फंक्शन मैंने बताया था आपको किसके इक्वल होते हैं, नंबर ऑफ कार्बन एटम के इक्वल होते हैं। तो इसलिए हमारे जो साई फंक्शन वो भी क्या होंगे, हमारे टू होंगे। तो नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं number of pi electron in a system. ये कितना, कितने पाई इलेक्ट्रॉन का सिस्टम है, ये टू पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। तो नेक्स्ट हम देखेंगे number of nodes. Number of nodes मैंने आपको कैलकुलेट करने बताए थे। नंबर ऑफ नोड्स किसके इक्वल होते हैं, साई एन। देखिए जो नंबर ऑफ नोड्स हैं एन माइनस वन वो किसके इक्वल होते हैं, साई एन। तो जितने मान लो यहाँ पर साई टू फंक्शन है तो एन की वैल्यू टू है, तो साई टू में नंबर ऑफ नोड्स कितने प्रेजेंट होंगे, वन। तो वैसे ही साई थ्री में कितने होंगे, टू, साई फोर में कितने होंगे, थ्री। तो मतलब जितना भी, जितने भी नंबर प्रेजेंट होंगे किसके अंदर, साई फंक्शन के अंदर, उससे एक कम क्या होंगे, हमारे नोड्स होंगे। तो अब हम देख ड्रॉ करते हैं इसकी स्ट्रक्चर। तो देखिए ये है डायग्राम ऑफ इथाइलिन, मैंने पहले ही ड्रॉ कर रखा है तो इसी में कर लेते हैं हम, क्योंकि मैंने ये कैसे ड्रॉ करना वो सब तो आपको बता ही दिया है। तो सबसे पहले ये ऑर्बिटल्स, ये फुल हैं किसके अंदर, मैंने बताया था जो फुल फिल ऑक्यूपाइड स्टेट होगी हायर एनर्जी की वो क्या होगी हमारी होमो, ग्राउंड स्टेट के अंदर देखेंगे हम होमो, और जो हमारी हाईएस्ट लोअर अनऑक्यूपाइड स्टेट होगी वो हमारी क्या होगी LUMO। तो ये हमने ड्रॉ कर दी। तो इसके अंदर नोड्स कितने प्रेजेंट हैं, जीरो, कोई भी नोड प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि इसके अंदर क्या है एम सिमेट्री है। और इसके अंदर हम देखेंगे नोड्स कितने प्रेजेंट है, वन नोड प्रेजेंट है। तो अब हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम क्या करते हैं थर्मल हीट प्रोवाइड करते हैं। थर्मल हीट प्रोवाइड करने के बाद जो हमारा एक इलेक्ट्रॉन है वो किसमें चला जाएगा, एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा। तो वो अगर एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा तो ये स्टेट हमारी क्या कहलाएगी, HOMO LUMO स्टेट कहलाएगी। तो ठीक है, तो ये यहाँ पर वेव फंक्शन रिप्रेजेंट करता है किसको, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल को। तो अब हम देखते हैं कि इसके अंदर जो हमारा फंक्शन है साई वन, इसके अंदर नोड्स कितने प्रेजेंट है, जीरो। इसके अंदर नोड्स प्रेजेंट है जीरो। और हम देखते हैं कि इसके अंदर में जो हमारी एम सिमेट्री है वो प्रेजेंट है या एब्सेंट। तो देखो इसके अंदर जो हमारी एम सिमेट्री वो क्या है, प्रेजेंट है, लेकिन यहाँ पर सी टू सिमेट्री क्या है, एब्सेंट है। नेक्स्ट हम देखेंगे साई टू, साई टू के अंदर हम नोड्स देखेंगे कितने नोड्स प्रेजेंट है, वन नोड प्रेजेंट है। तो इसके अंदर हम देखेंगे जो हमारी एम सिमेट्री है वो प्रेजेंट है और सी टू सिमेट्री है वो क्या है, एब्सेंट है, या फिर सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है, एम सिमेट्री एब्सेंट है। तो उसके लिए हम क्या चेक करेंगे यहाँ पर सेंटर ऑफ सिमेट्री। अब हम देखेंगे मिरर प्लेन डाल के, तो हम देखेंगे कि वहाँ पर मैच ही नहीं हो रहा, तो यहाँ इसका मतलब जो हमारी एम सिमेट्री वो क्या है, एब्सेंट है। और जो यहाँ पर हम देखेंगे क्या बन रही है, सी टू सिमेट्री, तो इसका मतलब सेंटर ऑफ सिमेट्री बन रही है। तो हम देखेंगे कि इसके अंदर जो सेंटर ऑफ सिमेट्री या फिर सी टू सिमेट्री वो क्या है, प्रेजेंट है। तो यहाँ पर इसके अंदर साई वन के अंदर क्या प्रेजेंट है, एम सिमेट्री, और इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है। ये देखिए आप। तो नेक्स्ट डायग्राम हम किसका ड्रा करते हैं, वन थ्री ब्यूटाडाइन का डायग्राम क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे। तो अब हम देखेंगे FMO theory के बेसिस पे वन थ्री ब्यूटाडाइन का डायग्राम। अब वन थ्री ब्यूटाडाइन के अंदर देखो, there are four P orbital in one three butadiene, each having a one electron T, their combination will give a four pi molecular orbital. देखो मैं डायरेक्ट बताती हूँ आपको, वन थ्री ब्यूटाडाइन, वन थ्री ब्यूटाडाइन कैसा सिस्टम है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। अगर ये फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है तो इसके अंदर दो तो हमारे क्या होंगे, एंटी बॉन्डिंग, और दो हमारे क्या प्रेजेंट होंगे, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अगर दो तो अब हम देखेंगे इसके अंदर जो फोर पाई सिस्टम है, तो फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम के अंदर दो हमारे जो बॉन्डिंग है वो हमारे क्या होंगे, साई वन साई टू, और जो एंटी बॉन्डिंग है वो क्या होंगे, साई थ्री स्टार और साई फोर स्टार। तो इसके अंदर यहाँ पर किससे डिनोट कर रखा है, पाई वन से, pi one pi two, pi two star और पाई वन, ये बता रखा है इन्होंने किसके बारे में, बॉन्डिंग और एंटी बॉन्डिंग के बारे में। तो अब हम देखेंगे इसके डायग्राम के बारे में। ये क्या है, इसकी स्ट्रक्चर ड्रॉ कर रखी है वन थ्री ब्यूटाडाइन की। तो अब हम देखेंगे वही पॉइंट्स, यहाँ पर हम देखेंगे नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने प्रेजेंट है, four. Number of carbon atom कितने प्रेजेंट है, फोर। तो इसका मतलब हम हमारे जो वेव फंक्शन है वो भी कितने प्रेजेंट है, फोर। अगर हमें हम इसका डायग्राम ड्रॉ करेंगे, देखो मैं आपको बताती हूँ किन पॉइंट के थ्रू हमें कैसे ड्रॉ करना। देखो यहाँ बोला इसने नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने प्रेजेंट है, फोर। तो इसका मतलब वेव फंक्शन भी फोर, वेव फंक्शन फोर प्रेजेंट है, तो हम कितनी लाइन ड्रॉ करेंगे, फोर, और हम इनको नाम देंगे psi one, psi two, psi three, psi four. तो अब इसने बताया है कि दो तो क्या है एंटी बॉन्डिंग और दो क्या है बॉन्डिंग, क्योंकि ये फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है तो इसके अंदर दो क्या होंगे बॉन्डिंग, दो बॉन्डिंग और दो क्या होंगे हमारे एंटी बॉन्डिंग। तो इनको हम क्या बोल देंगे, एंटी बॉन्डिंग। तो इसके अंदर जो हमारे इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है वो कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, फोर इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, ये बात भी ठीक है। अब हम देखेंगे number of nodes. Number of nodes अगर हम फाइंड करेंगे, नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या था, नोड्स फाइंड करने का। नोड्स किसके इक्वल होते हैं, एन माइनस वन के इक्वल होते हैं। तो हम नोड्स देखेंगे तो इसके अंदर कितने होंगे, थ्री, इसके अंदर टू, इसके अंदर वन और इसके अंदर हमारे कितने होंगे, जीरो। अब हम क्या करेंगे, जो हमारे ये इलेक्ट्रॉन्स हैं इनको हम किसकी हेल्प से ड्रॉ करेंगे, ऑर्बिटल्स की हेल्प से। तो अब हम यहाँ पर ये इलेक्ट्रॉन ना लिख के यहाँ पर क्या रिप्रेजेंट करेंगे, फोर फोर इलेक्ट्रॉन रिप्रेजेंट करेंगे। देखो मैं दिखाती हूँ आपको, इसके अंदर ड्रॉ कर रखे हैं ये पॉइंट्स, आपको समझ में आ गए। इन पॉइंट्स के थ्रू हमें कैसे स्ट्रक्चर ड्रॉ करनी है वो मैं आपको बताती हूँ। अब देखो ऐसे हम क्या करेंगे, फोर फोर ऑर्बिटल्स इनके अंदर ड्रॉ करेंगे। तो अब हमें पता है कि जो हमारा साई वन है उसके अंदर जीरो नोड है, तो हम क्या करेंगे, सबको पॉजिटिव नेगेटिव ड्रॉ करेंगे। साई टू में हमें पता है कितने नोड है, वन नोड है, तो हम क्या करेंगे, वन नोड शो करेंगे। साई टू, साई थ्री में कितने हैं, टू नोड है, और साई फोर में कितने हैं, थ्री नोड्स हैं। अब हमने ड्रॉ किए थे कि यहाँ पर जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स है, फोर पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है ये, तो इसके अंदर हम फोर इलेक्ट्रॉन ड्रॉ करेंगे तो हम देखेंगे कि ये हाईएस्ट ऑक्यूपाइड स्टेट है वो हमारी क्या है, होमो, और जो लोएस्ट ऑक्यूपाइड स्टेट है वो हमारी क्या है, LUMO. तो ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर हम थर्मली हीट प्रोवाइड करेंगे। अगर हम थर्मली हीट प्रोवाइड करेंगे तो ये क्या होंगे, एक्स, ये तो हमारी क्या है, ग्राउंड स्टेट है और ये हमारी क्या है, एक्साइटेड स्टेट है। तो जो हमारे इलेक्ट्रॉन है वो किसमें चले जाएँगे, एक्साइटेड स्टेट में। तो ये तो हमारे क्या रहेंगे, सेम इसी में रहेंगे एस, और पी वाले ये हमारे ऑर्बिटल किसमें मूव कर जाएँगे, ऊपर मूव कर जाएँगे। तो ये हमारी क्या हो जाएगी, एक्साइटेड स्टेट हो जाएगी। HOMO और LUMO का मतलब मैंने बता ही रखा आपको कि ये क्या है, हाईएस्ट ऑक्यूपाइड है और ये क्या है, लोएस्ट ऑक्यूपाइड ऑर्बिटल है। तो हम देखें ये और आगे नोट्स में ये थोड़ा सा एक्सप्लेन कर रखा जो मैंने बताया है वही कि थर्मल कंडीशन में हमें अरे इलेक्ट्रॉन कहाँ चले जाएँगे, एक्साइटेड स्टेट में, और फोटोकेमिकल कंडीशन में कहाँ चले जाएँगे, एक्साइटेड में। और यहाँ पर जो हमारी एक्साइटेड स्टेट के बाद हमारी जो साई टू स्टेट है वो तो हमारी HOMO होगी, और जो साई थ्री स्टेट है वो हमारी क्या हो जाएगी, LUMO हो जाएगी। तो नेक्स्ट अब हमें क्या करना है, हमें टेबल ड्रॉ करनी है किसकी, सिमेट्री की। तो सिमेट्री कैसे ड्रॉ करेंगे FMO theory के थ्रू, तो वो तो हमने, हमें को चेक करनी आती है, क्योंकि कुछ टाइम पहले भी मैंने बताया कि कैसे चेक करते, तो हम बता सकते हैं इजीली। जो हमारा साई वन सिस्टम है उसके अंदर क्या होगा, एम सिमेट्री प्रेजेंट होगी और सी टू सिमेट्री क्या होगी, एब्सेंट। इसके अंदर क्या होगा, अगर हम नोट्स के थ्रू देखें, नोट्स का भी मैंने बताया था इवन और ओड वाला वो टेबल आपको ध्यान हो तो, वरना मैं दोबारा एक बार और दिखाती हूँ आपको। ये देखिए इसके अंदर हमने कैसे ड्रॉ किए थे कि जो हमारे नंबर ऑफ नोड्स हैं अगर वो इवन है तो वो क्या होगी, मिरर सिमेट्री प्रेजेंट होगी और सी टू एब्सेंट होगी, ओड है तो क्या होगा, एग्जैक्टली इसके अपोजिट होगा। तो देखिए इसके अंदर वन थ्री ब्यूटा डाई इन के अंदर, ये भी वन थ्री ब्यूटा डाई इन का ही डायग्राम है जो मैंने आपको बताया था। तो उसके अंदर देखो यहाँ दोबारा देख लो आप, यहाँ पर जो यहाँ पर एम क्या है, सिमेट्री प्रेजेंट है और सी टू क्या एब्सेंट है। सिमिलरली हम क्या देखेंगे, इसके अंदर देखेंगे साई टू के अंदर, साई टू के अंदर क्या होगा, एग्जैक्टली इसके अपोजिट होगा। क्यों, क्यों होगा अपोजिट, क्योंकि जीरो और इवन के अंदर सेम होगा और ओड के अंदर सेम होगा। तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर आपको ये पता चल गया जीरो में ये है तो आप हर इवन नंबर में यही सेम लिख सकते हैं। देखो यहाँ पर नंबर ऑफ नोड्स कितने प्रेजेंट है, जीरो वन टू थ्री। तो आप देखो यहाँ पर अगर नंबर ऑफ नोड्स आपको पता है जीरो है और इवन है तो उनके अंदर आप सेम ड्रॉ कर सकते हो, symmetry symmetry symmetry, sorry symmetry asymmetry symmetry asymmetry, और फिर बाकी बच गए उनको क्या करेंगे, एग्जैक्टली इसके अपोजिट साई टू, ये क्या है हमारा वन नोड देता है, वन ये भी ओड ये भी ओड, वन थ्री दोनों ओड, तो इसके अंदर दोनों के अंदर सेम होगी। तो आप ऐसे भी सिर्फ साई जीरो और साई वन की ड्रॉ करके एग्जैक्टली आप आगे ऐसे भी ड्रॉ कर सकते हो।
तो आपको वन थ्री ब्यूटाडाइन का ये डायग्राम समझ आ गया कि कैसे ड्रॉ करना है। तो नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेंगे वन थ्री फाइव हेक्साट्राइन। अब देखो वन थ्री फाइव हेक्साट्राइन कैसा सिस्टम है, ये क्या है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। Four n plus two pi electron system भी बोल सकते हैं हम इसको। तो अब हम देखेंगे इसके अंदर हम कैसे ड्रॉ करें। वो तो हमें इजी लगे कि हम इजी है, इजीली ड्रॉ कर सकते हैं, लेकिन ये तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगेगा। अगर आपको one three five hexatriene system draw करना आ गया तो आप कोई भी एग्जाम्पल लेके कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं बिल्कुल ईजी वे में। तो देखो वन थ्री फाइव हेक्साट्राइन, इसके अंदर क्या है, one three five hexatriene, total number of molecular orbital are six. I know क्योंकि सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है तो इसके अंदर कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होंगे total six, pi one pi two pi three. तो इसके अंदर तीन क्या होंगे, एंटी बॉन्डिंग, और तीन क्या होंगे, बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। तो हम ड्रॉ करेंगे pi one pi two pi three, ये तीन तो क्या है हमारे बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल, और pi three pi two pi one star ये हमारे क्या होंगे एंटी मॉलिक्यूलर। तो सेम हम देखेंगे कि इसके अंदर नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने प्रेजेंट हैं, वन थ्री फाइव हेक्साट्राइन। देखो इसकी स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं हम, carbon double bond C H single bond C H double bond C H C H double bond C H two. तो ये क्या है, वन थ्री फाइव हेक्सा ट्राइन। तो इसके अंदर हम देखेंगे नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने प्रेजेंट है, one two three four five six, six present है। तो देखो अब हम ये पॉइंट इजीली लिख सकते हैं, नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने प्रेजेंट है, सिक्स। इसका मतलब जो हमारे वेव फंक्शन है वो कितने बनेंगे, सिक्स बनेंगे। नेक्स्ट हमें पता है कि जो ये number of pi electron system है कितने पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम है। अब हम देखेंगे नोट्स, नोट्स हमें कैसे निकालने होते हैं एन माइनस वन फॉर्मूले से, ये भी हम क्या कर सकते हैं, इजीली फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इसकी स्ट्रक्चर को ड्रॉ कर सकते हैं। तो देखिए ये क्या है इसकी स्ट्रक्चर। तो हम क्या करेंगे, ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले हम क्या लेंगे, सिक्स लाइन ड्रॉ करेंगे, वही सेम। देखो मैं दोबारा फिर आपको करके दिखाती हूँ, वैसे करके दिखाने की नीड है नहीं है, बहुत ईजी है। तो देखो हम ये ग्राफ ड्रा करते हैं, मैं हल्का हल्का आपको बताती हूँ। हमने देखा कि नंबर ऑफ कार्बन एटम कितने हैं, नंबर ऑफ कार्बन एटम है सिक्स, तो मतलब जो हमारे फंक्शन होंगे वो भी हमारे कितने होंगे, सिक्स। तो इसका मतलब हम कितनी लाइन ड्रॉ करें, one two three four five six, six line draw करें और इनको हम नाम देंगे psi one, psi two, psi three, psi four, psi five, psi six. तो अब हम नंबर ऑफ नोड्स भी इजीली निकाल सकते हैं। नंबर ऑफ नोड्स निकालेंगे तो इसके अंदर नंबर ऑफ नोड्स कितने प्रेजेंट होंगे, एक कम फाइव फोर थ्री टू वन और जीरो। ठीक है, ये नंबर ऑफ नोड्स, तो ये कितने वन थ्री फाइव हेक्साट्राइन ये सिस्टम है जो हमारा, वो कितने इलेक्ट्रॉन सिस्टम है, सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम, जिसके अंदर तीन तो क्या है बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल और तीन हमारे क्या है एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है। ठीक है, तो इसके अंदर तीन बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल है, तो इनको हम किससे ड्रा कर देंगे, स्टार से, क्योंकि ये तीन क्या है हमारे एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर सिक्स सिक्स क्या ड्रा कर देंगे, ऑर्बिटल्स ड्रॉ कर देंगे। ये सिक्स कार्बन है, तो अब सिक्स कार्बन है, इसके अंदर कितने नोड्स है, जीरो है, तो सबके अंदर हम क्या ड्रा करेंगे, positive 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 negative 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 negative. देखिए आप इसके इसी के अंदर तो ये बिल्कुल अच्छे से क्लियर ड्रॉ कर रखे हैं। तो इसके अंदर जीरो नोड, इसके अंदर वन नोड, इसके अंदर कितने हैं नोड, टू नोड, इसके अंदर क्या का ड्रा होंगे थ्री नोड, यहाँ पर फोर और नेक्स्ट के अंदर यहाँ पर फाइव नोड्स। तो अब हम देखेंगे इसके अंदर जो एनर्जी लेवल डायग्राम हमारा, उसमें हम देखेंगे कि हमने सिक्स इलेक्ट्रॉन फिलअप कर दिए, सिक्स इलेक्ट्रॉन हमने फिलअप किए, तो ये हमारी क्या है highest occupied molecular orbital H HOMO. HOMO के अंदर ये हमारी स्टेट क्या होगी होमो, और ये एम्प्टी है अनऑक्यूपाइड है, तो ये हमारी स्टेट क्या होगी LUMO. लेकिन अगर हम इसके अंदर क्या प्रेजेंट क्या ट्रांसफर करवा देते हैं हीट, तो हीट करवाने के बाद ये हमारी क्या थी पहले ग्राउंड स्टेट और ये हमारी क्या है एक्साइटेड स्टेट। तो मॉलिक्यूल है जो हमारा हायर ऑर्बिटल में से क्या कर जाएगा, मूव कर जाएगा आगे। तो यहाँ पर हमारी ये प्रॉपर क्या बन जाएगी होमो, और ये हमारी क्या बन जाएगी LUMO. ठीक है, तो ये हमारा क्या होगा एनर्जी लेवल डायग्राम। तो अब हम इसके अंदर सेम वही चेक करेंगे, सिमेट्री एंटी सिमेट्री, जो हमारी मिरर, मिरर प्लेन सिमेट्री है और जो हमारी एक्सिस ऑफ सिमेट्री है या फिर सेंटर ऑफ सिमेट्री है वो प्रेजेंट है एब्सेंट है, वही हम किसके थ्रू एक्सप्लेन करेंगे, नंबर ऑफ नोड्स के थ्रू या फिर हम डायरेक्ट इसके थ्रू देख सकते हैं। चलो एक बार मैं इसके थ्रू बताती हूँ और फिर मैं शॉर्ट ट्रिक बताऊंगी आपको। देखो इसके अंदर हमारी जो एम सिमेट्री है वो प्रेजेंट है या एब्सेंट है, आप देखो ध्यान से। इसके अंदर सब क्या है, हर कार्बन के बीच में अगर हम मिरर पास करवा के देखें या प्लेन पास करवा के देखें तो क्या हो रहा है, मिरर इमेज बन रही है। तो इसका मतलब इसके अंदर एम सिमेट्री क्या है, प्रेजेंट है। अगर इसके अंदर एम सिमेट्री प्रेजेंट है तो इसके अंदर जो हमारी सी टू सिमेट्री होगी वो क्या होगी, एब्सेंट। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पर साई टू फंक्शन के अंदर। साई टू फंक्शन के अंदर हम देखते हैं यहाँ पर अगर हम हम मिरर पास करवाते हैं, प्लेन पास करवाते हैं, तो हम देखते हैं कि यहाँ पर सेम हमें मिरर इमेज नहीं मिल रही। अगर हमें मिरर इमेज नहीं मिल रही तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है, सेंटर ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है, मिरर सिमेट्री एब्सेंट है। तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे अपनी टेबल में, हम लिखेंगे कि यहाँ पर एम क्या है, एब्सेंट है, और सी टू क्या है, प्रेजेंट है। तो सिमिलरली हम किसके अंदर देखेंगे, साई थ्री फंक्शन के अंदर। साई थ्री फंक्शन के अंदर हम देखेंगे अगर हम यहाँ से अगर प्लेन पास करवा देते हैं तो हमारी मिरर इमेज क्या आएगी, सेम। तो इसका मतलब एम सिमेट्री प्रेजेंट है और सी टू सिमेट्री क्या है, एब्सेंट। नेक्स्ट हम देखेंगे साई फोर। साई फोर के अंदर हम देखेंगे कि कहीं से भी कोई प्लेन पास ही नहीं हो रहा। अगर कोई प्लेन पास नहीं हो रहा तो साई फोर के अंदर हमारी यहाँ पर क्या होगी, एसिमेट्री प्रेजेंट होगी और सी टू सिमेट्री हमारी क्या होगी, प्रेजेंट होगी। तो अब हम देखेंगे साई फाइव। साई फाइव के अंदर हम देखेंगे कि यहाँ से अगर हम प्लेन पास करवा दें तो ये और ये क्या दे रहे हैं, मिरर इमेज। तो इसका मतलब यहाँ पर एम सिमेट्री क्या होगी, प्रेजेंट, और सी टू सिमेट्री एब्सेंट। सिमिलरली हम नेक्स्ट में देखेंगे साई सिक्स के अंदर की कोई भी प्लेन पास नहीं हो रहा। अगर कोई प्लेन पास नहीं हो रहा तो सबके अंदर क्या प्रेजेंट है, सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है, क्योंकि ये यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, सेंटर, यहाँ पर भी सेंटर सिमेट्री, यहाँ पर भी हर जगह सेंटर सिमेट्री प्रेजेंट है क्योंकि सेंटर ऑफ एक्सिस है। तो अब हम बोलेंगे कि इसके अंदर क्या प्रेजेंट है, सी टू सिमेट्री। तो ये हमने क्या इस तरीके से हमने क्या तैयार कर ली, टेबल तैयार कर ली। लेकिन मैंने वो आपको बताया था कि आप किसकी हेल्प से भी कर सकते हैं, नंबर ऑफ नोड्स की हेल्प से। अगर आपको पता है कि जो हमारे नंबर ऑफ नोड्स वो जीरो हैं या फिर ओड है तो वहाँ पर क्या होता है, एम हमेशा सिमेट्री और एक्सिस जो ऑफ सिमेट्री मतलब सी टू सिमेट्री हमेशा क्या होती है, एब्सेंट। तो और जो अगर हमारे इवन है नंबर ऑफ नोड्स तो क्या होगा, एग्जैक्टली इसके अपोजिट होगा, वहाँ पर क्या हो जाएगा, मिरर सिमेट्री एब्सेंट हो जाएगी और जो हमारी सी टू सिमेट्री है वो क्या हो जाएगी, प्रेजेंट हो जाएगी। तो आप इसकी हेल्प से भी कर सकते हैं। तो सिमिलरली आप इसके और भी एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे एलाइल सिस्टम का ले ले हम, साइक्लोपेंटाडाइन सिस्टम का ले ले, तो वैसे वहाँ पर भी हम ड्रॉ करके हम बता सकते हैं कि इसके अंदर कौन सी सिमेट्री प्रेजेंट है। जैसे एलाइल सिस्टम में बता रखा है कि नंबर ऑफ नोट्स बता रखा, वो मैंने निकालने बता दिया आपको। अगर नोट्स के थ्रू आप देखोगे तो देखो यहाँ पर क्या है, इवन, तो इसका मतलब एम सिमेट्री प्रेजेंट है। यहाँ पर क्या है, ओड, इसका मतलब सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है। लेकिन अगर आप डायरेक्ट ये ऑर्बिटल डायग्राम ड्रॉ करके फिर आप देखना चाहते हैं तो देखो यहाँ पर क्या प्लेन पास हो रहा है तो कौन सी प्रेजेंट है, मिरर सिमेट्री, और यहाँ पर क्या है, सेंटर ऑफ सिमेट्री, क्योंकि प्लेन पास नहीं हो रहा। और यहाँ पर आप देखेंगे कि नंबर ऑफ नोट्स टू है और यहाँ पर क्या हो रहा है, प्लेन पास हो रहा है। तो यहाँ पर भी हम क्या बोलेंगे कि यहाँ पर क्या प्रेजेंट है, मिरर सिमेट्री। और सिमिलरली हम किसके अंदर बोल सकते हैं, साइक्लोपेंटाडाइन सिस्टम के अंदर। साइक्लोपेंटाडाइन सिस्टम में कितने कार्बन होते हैं, पाँच, तो इसका मतलब फंक्शन भी कितने बनेंगे, पाँच। तो अब देखो यहाँ पर नोड्स कितने बनेंगे वो भी मैंने आपको इजीली निकालने बता दिए। नोड्स क्या होता है, एन माइनस का वन, तो इसका मतलब यहाँ चार तीन दो एक जीरो ऐसे बनेंगे। तो हम क्या करेंगे, ऑर्बिटल्स को ड्रॉ करेंगे और इसको ड्रॉ करेंगे किसको, नंबर ऑफ नोड्स को। वैसे ही सिमिलरली हम ओड इवन के थ्रू भी बता सकते हैं कि मिरर सिमेट्री प्रेजेंट एब्सेंट है और सी टू सिमेट्री प्रेजेंट एब्सेंट है, या फिर हम ये ऑर्बिटल डायग्राम भी ड्रॉ करके बता सकते हैं। लेकिन मेरी मानिए तो आप बिल्कुल इनको नोट्स के थ्रू ही याद करिए, क्योंकि अगर हम ऐसे करने लगेंगे तो ये बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, इसमें एरर भी आ सकता है क्योंकि आपकी गलती होने के बहुत ज़्यादा चांसेस है। लेकिन ये बिल्कुल शॉर्ट ट्रिक, आपको इसमें कुछ करना ही नहीं है, आपको डायरेक्ट देखना है कि एग्जाम्पल क्या दिया हुआ है। जैसे साइक्लोपेंटाडाई इन, साइक्लोपेंटाडाइनाइल दे रखा है तो इसके अंदर हमें पता है पांच कार्बन है, पांच है तो हम लिख देंगे कि इसके अंदर वेव फंक्शन कितने, five, psi one, psi two, psi three, psi four, psi five. और फिर हम क्या करेंगे उसका, उसके अंदर हम देखेंगे number of nodes. Number of nodes भी आप इजीली निकाल सकते हैं और नंबर ऑफ नोड्स लिख के साइड में और डायरेक्ट हम लिख सकते हैं। अगर ये इवन है तो एम प्रेजेंट है, ओड है तो सी टू प्रेजेंट है। बस इतनी सी बात याद रखिए और ये कंप्लीट FMO theory में आप को कोई दिक्कत नहीं आएगी कि कहाँ पर सिमेट्री प्रेजेंट है, कहाँ पर एम सिमेट्री प्रेजेंट है, कहाँ पर सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है, एब्सेंट है। क्योंकि बच्चे इसमें ना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लगता है बच्चों को, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लगता है, बहुत ज़्यादा बच्चे पजल रहते हैं इस चीज़ में। तो इसलिए मेरा तो मानना यही है कि आप इनको नंबर ऑफ नोड्स के थ्रू करें। नंबर ऑफ नोड्स के थ्रू आप ईजिली याद रख सकते हैं, कोई बर्डन ही नहीं है, कोई प्रेशर ही नहीं है इस चीज़ पे। आप ईजिली बता सकते हैं कि भाई नंबर ऑफ नोड्स है ना जो, वो अगर जीरो है और इवन है तो इसका मतलब वहां पर क्या प्रेजेंट है, एम सिमेट्री प्रेजेंट है। और अब अपोजिट बोल सकते हैं, अगर जहां पर एम सिमेट्री प्रेजेंट होगी वहां पर क्या होगी, सी टू सिमेट्री एब्सेंट होगी। और अगर नंबर ऑफ नोड्स हमारे ओड है तो वहां पर हम एग्जैक्टली बोल सकते हैं कि भाई वहां पर तो सी टू सिमेट्री प्रेजेंट है। तो बस आप ऐसे ही ये दो लाइन याद रखें और आपका ये सारा बेस क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल ही बेसिकली और बिल्कुल ही ईजिली। अगर आपको फिर भी कोई डाउट आ रहा है, कहीं से कोई भी कुछ भी चीज़ समझ नहीं आ रही, तो आप मेरे Instagram पर जाकर मुझसे पर्सनली पूछ सकते हैं कि आपको कहाँ पर दिक्कत आ रही है, क्या कुछ समझ नहीं आ रहा, तो मैं आपकी ज़्यादा से ज़्यादा जितना भी हो पाएगा उतनी हेल्प करूँगी। और आपको अगर इस चीज़ के नोट्स चाहिए हैं एग्ज़ाम वगैरह की प्रिपरेशन के लिए, तो आप मेरे टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन करें, वहाँ पर मैं आपको पीडीएफ अवेलेबल करवा दूँगी। Thank you so much for watching my video.